आज हम लोग Group Theory का Gallian book का जो नेक्स्ट जो important problem है उसके वो सारे देखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक अच्छे से देखिए बिना स्किप किए। तो उसके बाद अगर वीडियो पसंद आए तो like share और subscribe जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। For each divisor k greater than one of N, N का कोई एक ग्रेटर देन के, के कोई डिवाइजर है एन का जो वन से बड़ा है, ठीक है। Let U K N, U K N को यू के एन ये एक नया ग्रुप है, अभी तक तो ग्रुप है वो प्रूफ नहीं किया है, ठीक है। ऐसे आप मान के चलिए इसी प्रॉब्लम में हम प्रूव करेंगे कि यू के एन जो होता है वो ग्रुप होता है। तो ये इसको एक सेट मान के चलिए, इसका टाइप कैसा होता है, इसमें कौन कौन सा एलिमेंट रहता है यू के एन में। X belongs to U N, U N हमने बोला था यू एन का बहुत सारा एलिमेंट इसमें रहता है जो एक्स मॉड के इक्वल टू वन होता है। यू एन हमने क्या बोला था, वो सारा एलिमेंट जो एन से छोटा होता है और रिलेटिवली प्राइम टू एन होता है, ठीक है। अभी देखिए यू के एन में कौन सा कौन सा एलिमेंट रहेगा, यू एन का बहुत सारा एलिमेंट जिसको मॉड के करने पर, ये जो के है वो एलिमेंट को मॉड के करने पर वन आता है, ठीक है। मतलब वो के का मल्टीपल का मतलब के से डिवाइड करने से वन रिमाइंडर रहेगा, ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल देखने से अभी समझ में आएगा। List the elements of U four twenty, U five twenty, U five thirty, ठीक है। Prove that U K N is a sub group of U N. तो पहले हम ये सब लिस्ट, ये ये जो ये सारा एलिमेंट क्या होता है, ये, ये सब सेट में कौन कौन सा एलिमेंट रहता है वो देखेंगे। उसके बाद देखेंगे कि जनरल केस में यू के एन जो होता है ये यू एन का सब ग्रुप होता है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। यू ट्वेंटी, पहले हम यू फोर ट्वेंटी निकालने के लिए यू ट्वेंटी निकालना पड़ेगा। यू ट्वेंटी में कौन कौन सा एलिमेंट रहेगा, ट्वेंटी से छोटा जो सारा एलिमेंट जो ट्वेंटी के साथ रिलेटिवली प्राइम होता है। अभी देखिए कौन कौन सा एलिमेंट आएगा, वन आएगा। रिलेटिवली प्राइम का मतलब क्या होता है, जीसीडी ट्वेंटी और वो एलिमेंट का जीसीडी वन आना पड़ेगा। अभी इसमें कौन कौन सा एलिमेंट आएगा, वन आएगा, थ्री आएगा, टू तो नहीं आएगा क्योंकि टू और ट्वेंटी का जीसीडी टू होता है। फोर नहीं आएगा, फाइव नहीं आएगा, सिक्स नहीं आएगा, seven, nine, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, ये सब एलिमेंट आएगा, ठीक है। तो यू ट्वेंटी में मुझे ये सारा एलिमेंट मिल गया, लेकिन मुझे निकालना है यू फोर ट्वेंटी, मतलब यू ट्वेंटी का बहुत सारा एलिमेंट जिसका मॉड के करने पर वन आ रहा है, ठीक है। अभी देखिए यू ट्वेंटी, ये वन तो हमेशा वन का मॉड के करने पे वन ही आता है, वन मॉड के आप मतलब किसी एक का किसी का किसी का मल्टीपल करने पे वन, मतलब वन का कुछ भी मॉड के करने पे वो वन ही आता है, ठीक है। अभी देखिए दूसरा कौन सा, जैसे नाइन, नाइन क्यों, क्योंकि फोर इंटू नाइन को हम कैसे लिख सकते हैं, four into two plus one, तो नाइन मॉड के इक्वल टू क्या आएगा, वन आएगा, क्योंकि nine mod k equal to mod k मतलब मॉड फोर, तो nine mod four equal to क्या आएगा, वन आएगा। उसके बाद क्या आएगा, थर्टीन, क्योंकि थर्टीन का हम कैसे लिख सकते हैं, four into three plus one, मतलब फोर का मल्टीपल करने के बाद वन रिमाइंडर बचना पड़ेगा, बहुत सारा एलिमेंट इसमें आएगा। उसके बाद क्या आएगा, सेवनटीन, तो यू फोर ट्वेंटी में कौन कौन सा एलिमेंट आ गया, ये सारा। और यू फाइव ट्वेंटी में कौन कौन सा एलिमेंट आएगा, मतलब फाइव का मल्टीपल करने के बाद वन रिमाइंडर रहना पड़ेगा, तो वन तो आएगा ही, और दूसरा कौन सा आएगा, इलेवन, ये दो एलिमेंट रहेगा। फिर देखते हैं, फिर तीसरा निकालने को बोला था यू फाइव थर्टी, यू फाइव थर्टी निकालने के लिए पहले यू थर्टी क्या होता है वो निकालना पड़ेगा। यू थर्टी क्या होता है, one seven eleven thirteen seventeen nineteen twenty three twenty nine. अभी देखते हैं U five thirty, U five thirty मतलब फाइव का मल्टीपल करने के बाद रिमाइंडर वन रहना पड़ेगा, मतलब फाइव का मल्टीपल हटाने से उसका रिमाइंडर वन रहना पड़ेगा, ठीक है। या फिर फाइव से डिवाइड करने पे रिमाइंडर वन आना पड़ेगा, तो वन, वन तो आएगा ही, वन हमेशा आएगा। और, और क्या आएगा, एलेवन, क्योंकि एलेवन को फाइव से डिवाइड, फाइव को फाइव से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर क्या आएगा, वन आएगा, five into two plus one, ठीक है। तो ये सर आ गया। अभी मुझे दिखाना है कि यू के एन जो होता है जनरल केस में, यू के एन जो होता है वो यू एन का सब ग्रुप होता है। अब आज से याद रखिए, मतलब नेक्स्ट, नेक्स्ट जितना भी प्रॉब्लम्स आएगा उसमें ये काम में आएगा। यू के एन जो होता है वो एक सब ग्रुप होता है यू एन का, इसमें प्रूव करेंगे। तो सब ग्रुप प्रूव करने के लिए हमें क्या दिखाना होता है, तीन, तीन सब ग्रुप टेस्ट हमने पढ़ा था, one step sub group test, two step sub group test, finite sub group test. इसमें हम फाइनाइट सब ग्रुप टेस्ट का यूज करेंगे। फाइनाइट सब ग्रुप टेस्ट में क्या होता है, जो सेट मुझे सब ग्रुप दिखाना है वो सेट पहले तो नॉन एम्प्टी है कि नहीं वो देखना होता है, उसके बाद उसमें सिर्फ बाइनरी हो रहा है वो देखने से ही हो जाता है, बाइनरी, बाइनरी हो रहा है तो वो होने से ही हो जाता है, और फाइनाइट होना पड़ता है, वो सेट जो है वो फाइनाइट होता, होना पड़ता है। अभी देखिए one mod K equal to one, तो वन तो हमेशा यू के एन में बिलोंग करता है, यू के एन में हमेशा वन बिलोंग करता है, कोई भी यू के एन में देखिए आप जितना भी यू के एन निकाला सारे में वन है, सारे में वन है ना, तो वन के एन हमेशा यू के एन में बिलोंग करता है, तो यू के एन नॉन एम्प्टी है हमेशा, मतलब एटलीस्ट वन एलिमेंट तो उसमें बिलोंग करता है, तो यू के एन नॉन एम्प्टी है। अभी मैं मान लिया कोई दो element A B belongs to U K N, तो A, A B belongs to U K N, इसका मतलब क्या है, A mod K equal to one है, B mod K equal to one है। यू के एन का डेफिनेशन ही ऐसा है, यू के एन हमने पहले ही ऐसे करके डिफाइन किया है, X mod K equal to one होगा, X belongs to U N such that X mod K equal to one आना पड़ेगा, ठीक है। तो ए बी जो डिफाइन किया हमने, A mod K equal to one होना पड़ेगा, B mod K equal to one होना पड़ेगा। अभी देखिए A mod K equal to one और बी मॉड के इक्वल टू अगर वन है तो ए बी मॉड के भी इक्वल टू वन होना पड़ेगा। क्यों, देखिए जैसे मान लीजिए four, four mod three, four mod three क्या होगा, वन होगा, four mod three equal to one मतलब थ्री का मल्टीपल करने के बाद वन आ रहा है रिमाइंडर, और फोर मॉड थ्री भी थ्री है, फोर मॉड थ्री भी वन है और सेवन मॉड थ्री भी वन है, ठीक है। अभी फोर इंटू सेवन क्या होगा, twenty eight, twenty eight mod three भी क्या होगा, वन होगा, क्योंकि ट्वेंटी एट को हम कैसे लिख सकते हैं, nine into three plus one, ठीक है। तो ऐसे करके कोई भी ए मॉड के इक्वल टू वन और बी मॉड के इक्वल टू वन होने, होने से ए बी मॉड के इक्वल टू वन हम लिख सकते हैं। तो मतलब क्या हुआ, A B belongs to U K N, closure तो फॉलो कर रहा है, और मुझे मालूम है यू के एन एक फाइनाइट ग्रुप है for any N belongs to N, कोई भी N, N, N natural number का कोई एलिमेंट एन के लिए यू के एन जो होता है वो हमेशा फाइनाइट ग्रुप होता है, तो इसका सब ग्रुप जो होगा वो भी फाइनाइट ग्रुप होगा। तो फाइनाइट सब ग्रुप टेस्ट से हम क्या बोल सकते हैं, यू के एन जो होता है वो यू एन का सब ग्रुप होता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम था।
इसके बाद हम देखते हैं eighteen number problem. Eighteen number problem में क्या बोलता है, suppose that A is a group element and A to the power six equal to E, what is the possibilities for order of A. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। देखिए suppose that A is the group element, कोई एक ग्रुप का ए एक एलिमेंट है, ठीक है, और A to the power six equal to E ये आपको दिया हुआ है। What is the possibilities for order of A. Order हमने पहले ही बोला था कोई एक एलिमेंट का किसी पावर करने पे अगर आइडेंटिटी आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि उस एलिमेंट का ऑर्डर वही है, ठीक है। अभी अगर बोलता है कि ए का ऑर्डर सिक्स है, इसका मतलब है कि A to the power six equal to E होगा, लेकिन ए से मतलब सिक्स से छोटा ऐसा को और दूसरा कुछ एलिमेंट नहीं मिल सकता कि ए टू द पावर वो करने पे आइडेंटिटी आएगा। लेकिन A to the power six equal to E, इसका मतलब ये नहीं कि ए का ऑर्डर सिक्स है, ए का ऑर्डर क्या क्या हो सकता है वो निकालने को बोला है, ठीक है, क्वेश्चन में। अभी देखिए ए का, ए को अगर मैं आइडेंटिटी मान लिया ई, तो आइडेंटिटी टू द पावर कुछ भी करने से फिर से आइडेंटिटी आता है। Identity A to the power six मतलब ई टू द पावर सिक्स करने पे फिर से ई आएगा, तो ए का वैल्यू ई भी हो सकता है। ई का ऑर्डर क्या होता है, वन होता है, तो ए का ऑर्डर वन भी हो सकता है। अगर A to the power six equal to E है तो ए का ऑर्डर वन भी हो सकता है। और क्या हो सकता है, ए का ऑर्डर टू भी हो सकता है। क्यों, देखिए ए का ऑर्डर टू होने से क्या होगा, A square equal to E, और A square equal to E होने से हम क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर का cube equal to E cube, दोनों साइड में क्यूब कर देने से इसका क्यूब क्या होगा, ए स्क्वायर का cube equal to E cube, A square का क्यूब क्या होगा, A to the power six equal to E आएगा। A to the power six equal to E आ रहा है जब ऑर्डर ए का ऑर्डर टू है, ठीक है, तो ए का ऑर्डर थ्री भी हो सकता है। ए का ऑर्डर थ्री होने से क्या होगा, A to A cube equal to E implies A to the power six को हम कैसे लिख सकते हैं, ए क्यूब का स्क्वायर, इसका दोनों साइड में स्क्वायर कर देने से ई स्क्वायर इक्वल टू ई, ठीक है। तो ए का ऑर्डर थ्री भी हो सकता है और ए का ऑर्डर सिक्स भी हो सकता है। ए का ऑर्डर सिक्स होने से तो हमें पहले से ही मालूम है A to the power six equal to E होगा। अभी देखिए, अभी कोई भी एलिमेंट का ऑर्डर अगर पावर अगर दिया हुआ है तो इसका ऑर्डर क्या क्या होता है, होगा, हो सकता है बोलने से आपको कौन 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 सा एलिमेंट होगा, मतलब कौन कौन सा नंबर होगा, इसका ऑर्डर कौन कौन सा हो सकता है, इसका जितना भी डिवाइजर होगा, जितने भी डिवाइजर होगा। अभी देखिए वन भी सिक्स का डिवाइजर है, टू भी सिक्स का डिवाइजर है, थ्री भी सिक्स का डिवाइजर है, सिक्स भी सिक्स का डिवाइजर है, ठीक है। तो जितना उसका डिवाइजर होगा उतना उसका ऑर्डर होने का चांसेस है। तो ए का ऑर्डर क्या क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, सिक्स भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसके बाद हम देखते हैं नाइनटीन नंबर प्रॉब्लम। नाइनटीन प्रॉब्लम में क्या कहता है, if A is a group element and A has infinite order, prove that A to the power m is not equal to A to the power n when m not equal to n, ठीक है। If A is a group element, कोई एक ग्रुप का एक एलिमेंट ए दिया हुआ है and A has infinite order, और ये भी बता दिया गया है कि ए का ऑर्डर जो होगा वो इनफाइनाइट होगा, मतलब ए टू द पावर कोई नेचुरल नंबर करने से कभी भी आइडेंटिटी नहीं आएगा, ठीक है। ए टू द पावर कोई नेचुरल नंबर के लिए कभी भी आइडेंटिटी नहीं आएगा। अभी देखिए प्रूफ दैट, प्रूफ क्या करना है कि A to the power m not equal to A to the power n, अगर m not equal to n हुआ, एन एम और एन अगर इक्वल नहीं है तो कोई भी एम और एन के लिए A to the power m A to the power n का इक्वल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो हम इसको कॉन्ट्रापॉजिटिव वे से प्रूव करेंगे। हम मान लेंगे कि a to the power m equal to a to the power n हो सकता है जब एम एन का इक्वल नहीं है, तो बाद में दिखा देंगे कि ये कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है। तो देखिए मैं मान लिया कि a to the power m equal to a to the power n when m not equal to n, ठीक है। एम तो एन का इक्वल नहीं है, लेकिन a to the power m equal to a to the power n का भी हो सकता है, हो रहा है, मैं मान लिया। तो ऐसा होने से इसको अगर मैं लेफ्ट साइड में लाऊंगा डिवाइड करके तो क्या होगा, a to the power a to the power m divide by a to the power n, मतलब a to the power n m minus n equal to क्या होगा, आइडेंटिटी ई। तो आइडेंटिटी होने से तो इसका मतलब क्या होता है, a to the power a का पावर कुछ करने पे ई आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि ऑर्डर ऑफ ए क्या होगा, एम माइनस एन से ये जो नंबर है एम माइनस एन कुछ नंबर है ये इससे छोटा होगा, ऑर्डर ऑफ एन क्या होगा, एम माइनस एन से छोटा होगा। तो एम माइनस एन एक फिक्स नंबर है, ऑर्डर ऑफ ए उससे भी छोटा है, मतलब क्या हुआ, ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट होना पड़ेगा, ठीक है। ऑर्डर ऑफ ए तो फाइनाइट होना पड़ेगा, लेकिन मुझे क्या दिया हुआ है, order of a is infinite, order of a infinite दिया हुआ है, तो ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, मेरा जो गिवन है उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। इसका मतलब क्या है, मैं जो लिया था वो गलत है, इसका मतलब a to the power m not equal to a to the power n when m not equal to n, ठीक है। अभी देखते हैं twenty number problem. Twenty number problem में क्या बोलता है, for any group element A and B prove that order of A B equal to order of B A. कोई दो ग्रुप, ग्रुप का, कोई एक ग्रुप का दो एलिमेंट के लिए ए और बी दो एलिमेंट दिया हुआ है, तो मुझे प्रूव करना है कि order of A B is equal to order of B A, ठीक है। तो देखिए पहले मैं मान लिया कि order of A B equal to n, मैं मान लिया कि ऑर्डर ऑफ ए बी कोई एक नंबर एन है, तो इसका मतलब क्या है, A B to the power n equal to E होना पड़ेगा। A B to the power n का मतलब क्या है, ए बी को मैं एन टाइम्स मल्टीप्लाई किया, तो मैं ऐसे लिख दिया A B into A B into A B into, ऐसे एन टाइम्स लिख दिया, ठीक है, इक्वल टू क्या होगा, आइडेंटिटी। अभी देखिए एसोसिएटिव, ये जब ग्रुप का एलिमेंट है तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करना पड़ेगा, तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करने से क्या होगा, ये बी ए, ये जो बीच वाला जो बी ए है, ये जो बीच वाला जो बी ए है, ये पहले पहले ऑपरेट करने से भी सेम ही आएगा, ठीक है। तो एसोसिएटिव लॉ से हम क्या लिख सकते हैं, A into B A into B A into B A, बीच में तो कितना, इसमें N A B A B है, तो फर्स्ट वाला ए और ये लास्ट वाला बी को मैं अगर अलग कर लिया तो बीच में कितना बी आएगा, एन माइनस वन बी आएगा, ठीक है। तो n minus one B A equal to E. तो अभी देखिए ये लेफ्ट साइड में ए स्क्वायर और ये राइट साइड में बी, बी ए स्क्वायर नहीं सॉरी ए इनवर्स, और इस ये राइट साइड में बी इनवर्स से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या होगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, ये राइट साइड में क्या आएगा, ए इनवर्स बी इनवर्स, ठीक है। तो ए इनवर्स बी इनवर्स आने से ए इनवर्स बी इनवर्स किसका फॉर्मूला होता है, बी ए इनवर्स, और इसमें जो एन माइनस वन बी है इसको हम क्या लिख सकते हैं, B A to the power n minus one, ठीक है। तो ये बी ए इनवर्स को इस साइड में लाने से क्या होगा, B A to the power n हो जाएगा इक्वल टू ई। तो B A to the power n equal to E होने का मतलब क्या हुआ, मुझे मैं क्या लिया था, a order of A B equal to n, और क्या मिला, B A to the power n equal to E, मतलब क्या हुआ, बी ए का ऑर्डर जो होगा वो एन से छोटा होना पड़ेगा, ठीक है, मतलब मतलब ऑर्डर ऑफ ए से छोटा होना पड़ेगा। तो ऑर्डर ऑफ ए से स्टार्ट किया था, ये मिला। अभी अगर मैं सेम तरीके से ऑर्डर ऑफ बी ए से स्टार्ट करूंगा, बी ए से स्टार्ट करने से मुझे क्या मिलेगा, order of A B is less than equal to order of B A, ठीक है, order of A B is less than equal to order of B A. तो इसमें क्या मिला, order of B A equal to order of A B, और इसमें क्या मिला, order of A B is less than equal to order of B A. तो दोनों को मिला के हम क्या लिख सकते हैं, order of A B equal to order of B A, ठीक है। अभी देखते हैं twenty four number question. Twenty four number problem में क्या बोलता है, suppose N is even positive integer and H is a sub group of Z N, prove that either every member of H is even और exactly half of the members of H are even. बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है ये, ठीक है। इसमें क्या बोलता है, suppose N is even positive integer, N कोई एक इवन पॉजिटिव इंटीजर आपको दिया हुआ है, and H is a sub group of Z N. Z N तो हमें मालूम ही है कौन सा ग्रुप होता है, एडिशन मॉडुलो एन, ठीक है। इसका ऑपरेशन होता है एडिशन मॉडुलो एन का। तो इसका एक सब ग्रुप है एच और एन जो है वो इवन, इवन पॉजिटिव इंटीजर है। Prove that either every member of H, ये जो सब ग्रुप एच है इसका या तो सारा जितना भी एलिमेंट होगा वो सारा इवन नंबर्स होगा, या फिर half of the numbers are even, या तो सारा एलिमेंट इवन होगा या फिर जितना एलिमेंट है उसका half number of element even होगा, ठीक है। तो देखिए प्रूफ देखते हैं, suppose every member of H are even, मैं मान लिया कि पहले क्या बोला था, एच का सारा एलिमेंट इवन होगा, तो मैं मान लिया कि इसका सारा एलिमेंट इवन है। तो अगर एच का सारा एलिमेंट इवन है, इवन हुआ तो कुछ प्रॉब्लम, प्रॉब्लम हो सकता है क्या, ये ग्रुप फॉर्म करेगा कि नहीं फॉर्म कर, फॉर्म करेगा? क्यों, देखिए कोई एक ग्रुप के लिए उसमें हर एक एलिमेंट का इन्वर्स रहना होता है, बाइनरी होना पड़ता है, और क्या होना पड़ता है, आइडेंटिटी उसमें बिलोंग करना पड़ता है, ठीक है। तो देखिए एसोसिएटिव तो होगा ही क्योंकि ये जेड एन का एलिमेंट है, एसोसिएटिव मुझे चेक करना नहीं है, क्या क्या चेक करना है, आइडेंटिटी है कि नहीं, इनवर्स है कि नहीं और बाइनरी है कि नहीं। तो पहले ई देखिए, E equal to zero, identity, इसका आइडेंटिटी क्या है, जीरो, तो इसमें आइडेंटिटी तो बिलोंग करेगा क्योंकि इसमें जीरो जो होता है वो इवन होता है, ठीक है। और क्या है, ए, कोई एक ए एच में बिलोंग कर रहा है, अगर कोई एक ए एच में बिलोंग कर रहा है तो ए इनवर्स इक्वल टू क्या होता है, जेड एन में एन माइनस ए, तो ए एच में बिलोंग कर रहा है मतलब क्या है, ए इवन है, तो ए अगर इवन है और एन भी इवन है तो एन माइनस ए, दो इवन नंबर का सब्सट्रैक्शन करने से जो आएगा वो भी क्या होगा, वो भी इवन होगा, मतलब ए इनवर्स भी बिलोंग कर रहा है हर एक ए के लिए, ठीक है। और कोई दो ए बी एच के एच में अगर एच से अगर कोई दो एलिमेंट में ए बी ले लिया तो उनका सम करने से दो, दो एच से दो एलिमेंट लिया मतलब क्या, दोनों एलिमेंट इवन है, और दो इवन नंबर का सम करने से फिर से एक इवन नंबर ही आएगा, तो वो सम मतलब बाइनरी भी होगा, वो सम भी एच में बिलोंग करेगा, मतलब अगर सारा एलिमेंट उसका इवन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी जो दिखाना है अगर सारा एलिमेंट नहीं है तो क्या होगा, सारा एलिमेंट अगर इवन नहीं है तो क्या होगा, तो उसका half of the elements even होना पड़ेगा, हाफ एकदम जितना एलिमेंट है सारा, सारे में से हाफ एलिमेंट इवन होना पड़ेगा। तो मैं मान लिया कि सारा एलिमेंट इवन नहीं है, तो मैं मान लिया कि now let there exist x belongs to H such that x is odd, ठीक है। मैं मान लिया कि उसमें एक एक्स ऐसा एच में है जो इवन नहीं है, ऑड है, एक ही एलिमेंट ऐसा मैं माना। अभी देखिए कोई दूसरा एक एलिमेंट वाई ऑड जो ऑड है, कोई एक दूसरा एलिमेंट वाई जो ऑड है उसके लिए मुझे क्या मिलेगा, x plus y will be even.
एक्स प्लस वाई मुझे क्या मिलेगा, इवन मिलेगा। जितना भी ऑड नंबर मैं लूँगा, अभी देखिए जितना भी ऑड नंबर उस ग्रुप में मैं जितना भी ऑड नंबर लूँगा, वाई एक ऑड नंबर लिया, X plus Y equal to even मिला। मैं दोबारा जो अगर एक्स लेता हूँ तो क्या होगा, X plus X equal to, क्योंकि sum of two odd number क्या होता है, इवन होता है। एक्स प्लस एक्स लेने से भी वो फिर से इवन आएगा। तो मतलब इसमें से मुझे क्या मिला, जितना भी मैं ऑड नंबर ले रहा हूँ उतना इवन नंबर आ रहा है, मतलब exactly equal number of even number रहेगा उस ग्रुप में, मतलब एच में, और exactly equal number of odd number भी रहेगा, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ, हाफ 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 रहना पड़ेगा, जितना ऑड रहेगा उतना इवन रहेगा। तो मतलब this sub group will have as many odd elements as even element, मतलब जितना ऑड एलिमेंट रहेगा उतना इवन एलिमेंट्स रहना पड़ेगा। Thus half members of H will be even, ठीक है। ये ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन इसका ही सिंप्लीफिकेशन है। देखिए ट्वेंटी फाइव क्या बोलता है, बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है। अगर ये ट्वेंटी फोर अगर आपको समझ में आया तो ट्वेंटी फाइव कुछ दिक्कत का बात नहीं है, आराम से समझ में आ जाएगा। Let n be a positive even integer and h, let h is a subgroup of Zn of odd order. Prove that every member of H is an even integer. ठीक है, let n be a positive even integer, इसमें भी दिया हुआ है कि n एक पॉजिटिव इवन इंटीजर है and h is a subgroup of Zn, Zn का कोई एक सब ग्रुप h दिया हुआ है। और अभी इसमें क्या दिया हुआ है, h का जो ऑर्डर है वो ऑड ऑर्डर है, मतलब h में ऑड नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। Prove that every member of H is an even integer. अभी आपको प्रूव करना है कि इसमें जितना भी एलिमेंट होगा वो सारा इवन होना पड़ेगा, क्योंकि ऑड हो ही नहीं सकता है। ये अगर कुछ भी नहीं किया, हम पहले क्वेश्चन से डायरेक्ट बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए पहले क्वेश्चन में क्या बोला था, या तो एच में कितना एलिमेंट रहना पड़ेगा, या तो सारा इवन रहना पड़ेगा, या फिर half number of elements even रहना पड़ेगा। लेकिन इसमें इसका एच का ऑर्डर क्या है, ऑड ऑर्डर है, तो इसमें हाफ नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो रह ही नहीं सकता, क्योंकि हाफ करने से ऑड का हाफ हो ही नहीं सकता, मतलब नेचुरल नंबर में नहीं आएगा। और ग्रुप में मुझे कितना एलिमेंट है वो दिखाना है, तो हाफ नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है, ऑड ऑर्डर का। तो इसलिए जितना भी एलिमेंट है सारा इवन होना पड़ेगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन से हम डायरेक्ट बोल सकते हैं। तो इसको हम कर, करेंगे कैसे, देखिए as shown in previous problem, if the subgroup has at least one odd element, अगर कम से कम एक भी ऑड एलिमेंट है, तो मैं पहले क्वेश्चन में क्या दिखाया था, अगर एक भी ऑड एलिमेंट है तो जितना ऑड एलिमेंट होगा उतना ही इवन एलिमेंट आना पड़ेगा। अगर एक ऑड एलिमेंट है तो एक इवन आना पड़ेगा, दो ऑड है तो दो इवन आना पड़ेगा, ठीक है। Then it must have half odd and half even elements, but it contradicts that order of H is odd. तो इसमें से क्या कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है कि अगर हाफ अगर ये इवन है और हाफ अगर ऑड है तो वो कभी ऑड ऑर्डर नहीं हो सकता, मतलब एच में ऑड नंबर ऑफ एलिमेंट्स कभी नहीं हो सकता, हमेशा इवन आना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है, लेकिन मुझे बोल दिया गया है कि एच का जो ऑर्डर है वो क्या है, ऑड है, तो ये नहीं हो सकता। Thus every member of H is even. तो मुझे क्या मालूम चला कि एवरी मेंबर ऑफ एच जो है वो इवन होना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.